गुड इवनिंग दोस्तों, हमारे YouTube channel teacher Education में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी शिक्षकों को पता है कि निष्ठा की ट्रेनिंग जो है वो हम सभी शिक्षकों को करनी है दीक्षा ऐप के माध्यम से। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Module 7 के मुख्य प्रश्नोत्तरी के बारे में, जो है विद्यालय आधारित आकलन। इसमें 10 मुख्य प्रश्नोत्तरी है, इसी का हल हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। तो चलिए बिना देर के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग चलते हैं दीक्षा ऐप को ओपन कर लेते हैं। दीक्षा ऐप को ओपन करने के बाद हमें आना है प्रोफाइल में, प्रोफाइल पर टच कर लेते हैं। उसके बाद हमें आना है नीचे माई लर्निंग में। माई लर्निंग में दोस्तों यहाँ पे हमें ढूंढना है वो Module 7 का कोर्स जो है विद्यालय आधारित आकलन। यहाँ पे हम ढूंढ लेते हैं, ये है विद्यालय आधारित आकलन, यहाँ पे देख सकते हैं सबसे। इस पे हम लोगों को इसका टेस्ट देना है, तो सबसे पहले इस पर क्लिक करते हैं। उसके बाद आते हैं इसके नीचे प्रश्नोत्तरी में। जैसे ही प्रश्नोत्तरी में आएंगे तो यहाँ पे स्टार्ट अगेन ऑप्शन आ रहा है। चूँकि मैंने ये टेस्ट पहले कंप्लीट कर लिया है, आप लोग अब पहली बार आ रहे होंगे तो यहाँ पे आपको स्टार्ट लर्निंग का ऑप्शन आएगा। यहाँ प्रश्नोत्तरी नीचे में दिख रहा है, इस पर टच कर लेंगे। उसके बाद प्ले आता है, प्ले पे क्लिक कर लेंगे। जैसे प्ले पे क्लिक करेंगे प्रश्नोत्तरी का जो प्रश्न है वो आपका इस लोड होना शुरू हो जाता है। तो यहाँ प्रश्नोत्तरी का पहला प्रश्न हमारे स्क्रीन पे लोड हो रहा है। और यहाँ पे दोस्तों सबसे पहला प्रश्न आ चुका है। प्रश्न पढ़ते हैं, गणित में सीखने की क्षमता का आकलन निम्नलिखित परीक्षणों में से किसके द्वारा उचित रूप से किया जा सकता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नैदानिक परीक्षण, जो कि ऑप्शन बी में है। एक बात दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि जो ऑप्शन यहाँ यहाँ मेरे स्क्रीन पे आ रहा है, हो सकता है यह क्वेश्चन में जो ऑप्शन है वो आपका ऊपर नीचे हो और क्वेश्चन का सीरियल नंबर भी आगे पीछे हो सकता है, लेकिन जवाब वही होगा। बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, एक शिक्षक कक्षा के कार्य को एकत्रित कर पढ़ती है, फिर छात्रों की जरूरत को पूरा करने के लिए अगले पाठ की योजना बनाते हुए समायोजित करती है। वह कर रही है, बताना है कि वह क्या कर रही है। इसका सीखने के लिए आकलन जो कि ऑप्शन ए में है, ये इसका सही जवाब है। अगर पढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की तरफ। प्रश्न है, सतत और व्यापक आकलन आवश्यक है। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, यह समझने के लिए कि कैसे अधिगम को अवलोकन, रिकॉर्ड और बेहतर बनाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक उपयुक्त प्रारंभिक आकलन कार्य नहीं है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, छात्रों की रैंकिंग। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कक्षा में समूह गतिविधियों द्वारा छात्रों में निम्नलिखित में से किसे विकसित किया जाता है?
इसका सही आंसर है सहयोग, ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं। छात्र अधिगम मानदंड यानी बेंचमार्किंग हिस्सा है, किसका हिस्सा है आपको बताना है। इसका सही आंसर है सीखने का आकलन। यहाँ पे देखिएगा लगभग जो ऑप्शन है वो मिलते जुलते हैं, सीखने के लिए आकलन, सीखने पर आकलन, सीखने का आकलन, सीखने के रूप में आकलन। तो लगभग जो ऑप्शन है वो मिलता जुलता है, इसलिए यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है। इसका सही आंसर है सीखने का आकलन। अगले प्रश्न पे आते हैं। प्रश्न है, निम्न में से कौन सी विद्यालय आधारित आकलन एसबीए की मुख्य विशेषता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, योग्यता आधारित गतिविधि। अगले प्रश्न पे आते हैं। आकलन का उद्देश्य क्या है ये आपको बताना है। आकलन का जो उद्देश्य है दोस्तों वो है किसी चीज की गुणवत्ता के बारे में निर्णय लेना, जो कि ऑप्शन सी में है। उसके बाद आगे प्रश्न पे बढ़ते हैं। प्रश्न है, निर्देश के अंत में उपलब्धि का आकलन करना, ये कौन सा आकलन है? तो ये सही इसका आकलन जो है वो है सीखने का आकलन, जो कि ऑप्शन सी में है, सीखने का आकलन। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं जो शायद अंतिम प्रश्न हो। अधिगम का अनुवीक्षक आकलन हिस्सा है। इसका सही आंसर है रचनात्मक आकलन का, ऑप्शन डी रचनात्मक आकलन। अब देखते हैं आगे और प्रश्न बचा है कि नहीं, तो यहाँ पे कोई प्रश्न बचा नहीं है। यहाँ पे हम लोगों ने कोई भी क्वेश्चन को स्किप भी नहीं किया है। अगर आपसे कोई क्वेश्चन स्किप हो जाता है तो यहाँ पे जो क्वेश्चन स्किप में जीरो दिखा रहा है, यहाँ पे आपका क्वेश्चन का संख्या दिखाई देगा। अगर आपने एक क्वेश्चन स्किप किया तो एक, ये दो, तीन, कुछ भी हो सकता है। आप जितना क्वेश्चन स्किप किए होंगे वो यहाँ पे स्किप में दिखाई देगा। अब यहाँ पे हम लोग सबमिट करके देखते हैं हमारा स्कोर। सबमिट पे मैंने क्लिक किया है और स्कोर आपके स्क्रीन पे आप खुद देख सकते हैं, यहाँ दस में दस बिल्कुल सही है। इस तरह दोस्तों आप लोगों को भी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, वीडियो को लाइक भी करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।